इस समय हमारे साथ भारतिय जनता पार्टी की कैंट से प्रत्यासी रीता बोगडा जोसी हैं तो आईए जानते हैं कि रीता जी ने अभी जो है आपने आरोप लगाया था आरपणा यादों पर की सराब और पैसा बाटने क्या गए तेशे दुरुप से बहुत दुरुपयों ग लोग कारे करते हैं उनका उनका सिंपथी समाज में खोता है उनका नुक्सान होता है अब चुनाओ रुआप पे राजनेतिक रुआप पर पैसे पर नहीं संभव है वो सिर्फ और सिर्फ जनता की बीच रहने से ही सफलता मिलती है इस बार क्या मुद्दा इस बार रहेगा जनता के बीच में आप मुद्दे जनता में रख चुके विकास विकास और विकास और उत्तर प्रदेश को निजाद ब्रश्टाचार से माफियवाद से और गुंडाराज से और एक सुशासन की विवस्था भार्थे जनता पार्टी की सरकार बने और हम दे और शेतर के होंगी लोगों से मेरा समवाद और मुलागात होती रहती है वो चलती रहेगी स्यूपाल यादो की जो विधान सभा सीट है जस्वांत रंगर उस पे आज जो है उनके काफिले पर हमला हुआ क्या कहेंगी देखिए लोगतेंद में हिंसा की कोई जगह नहीं है और जो भी हि करता है उसके खिलाफ कानूनी कारवाई होनी चाहिए तो यह हमारे साथ थी रीता बहुगडा जोसी जी जो भारतिय जनता पार्टी के प्रत्यासी कैंट विधान सभात से थी और यह जरूर कह रही थी कि इस बार विकास और इस तरीके के मुद्दे पर जनता ओट करेगी औ करता है यह थी ख्यासी